विंग कमांडर अभिनंदन का हार्दिक स्वागत करने के लिए अभी से ही भारत पाकिस्तान सीमा पर अटारी की तरफ लोगों का हुजूम जुड़ना शुरू हो गया है एक तरफ हम आपको सरहत पर लगा हुआ तिरंगा दिखा रहे हैं ठीक उसके पीछे पाकिस्तान का जंडा नजर आ रहा है और यहां से लाहोर तकरीबन 22-23 किलोमीटर है और वागा बॉर्डर से होते हुए अटारी होते हुए अभिनंदन का हार्दिक अभिनंदन यहां पर हो किस तरीके से स्वागत करेंगे आप पूरे डोल नगारे से फूल मालाओं से स्वीर का स्वागत किया जाएगा क्योंकि अमरसर जब जब भी हिंदोस्तान की पाकिस्तान के साथ जंग लगी है तो अमरसर वासी पूरे फाज के साथ खड़े हुए हैं पिछली जब 71 की जंग थी तो हमारी फोजें जो बिलकुल लाहूर के उपर जाके बाटाशू कमपणी में बैठी थी ताब भी सारे अमरसर वारसी फोज के लिए खानावगारा लेके वहां तक जाते थे और वहां से जो चीजें उठाके लाए थे उनकी मोटरें और सारा कुछ उसकी हमने निशान बहुत बढ़ गया है उन्होंने हमारे तरंगे को और भी उचा कर दिया है पाकिस्तान को मुह तो जवाब देने के लिए पीछे तक वहां पर पकड़े गये चलो लगब बात है लेकिन हम बहुत खुश है तो लोगों का जोश और जुनून आप देख सकते हैं और इसी रास थी कि मैं खुद जो है जाना चाहता हूं अटारी बॉर्डर पर अभी नंदन का स्वागत करने के लिए और यहां पर आप देख सकते हैं एक तरफ सुरक्षा ववस्था कड़ी है तो दूसरी तरफ लोगों का जोश और जुनून हाथों में तिरंगा लिए भारत माके इस पूत का स्वागत करने के लिए लोगों का हुजूम अभी से जुटना शुरू हो गया है अज सारे देश की नजर है अटारी वागा बॉर्डर पर टीकी हुई है हमारे वार हीरो विंग कमांडर अभी नंदन कुछ देर बाद पाकिस्तान की सरहत को पार कर अपने वतन कि कितने पंजाबी पहुंचे हैं अमरे सर के जो स्थानी लोग हैं वह हाथों में तिरंगा लेकर के पहुंचे हुए हैं इस वीर शूर वीर का स्वागत करने के लिए आप सारा अमरे सर यहां पहुंचेगा सर ऐसे हीरो को मिलने के लिए हर एक पहुंचेगा हर को स्वागत करने के लिए अटारी बटर पहेगा हम सबसे पहले हैं साड़े-दस बजे उनको छोड़ना है लेकिन हम साड़े-चार बजे कि यहां वेट कर रहे हैं आप से मीडिया से भी पहले पहुंचे हुए हम कि हम उनका सवागत करेंगे जब भी वह आएंगे हमें बहुत खुशी है हमारे हीरो हैं आपको बता दें कि पंजाब जो है सीमाई इलाका है और यहां पर जब ही भी कुछ टेंशन होती भारत पाकिस्तान के बीच में तो पंजाब के लोग इस टेंशन को जहेलते हैं आप जब 71 की जंग हुई तब भी जो लोग थे यहां पे उन्होंने सेना का और सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि इसने हिंदोस्तान का मान बढ़ाया है हम लोग जो बार्डर पे बैठे हैं हम ही इसकी कीमत समझते हैं क्योंकि जब जब भी अटेक होता है हमारी जंग चलती है कई बार फौज उदर से आगे आ जाती ही लेकिन इस बार्डर से हमेशा ही हि 71 वे भी जो हमारी फौज थी जो इच्छोगिल नहर है पाकिस्ति लहोर के पास वहां पर बाटाशू कंपणी में उसने अपनी चुंकी बिठाई थी हमारे जो बजुर्ग थे वह इस चोगिल नहर तक गये थे उनके गवहों में जितना सा मोट रहे हैं और यह उसा भी उठ संबान करते हैं